साथियों जब हम अपनी जड़ों से दूर होते हैं तो बहुत कुछ खो बैठते हैं इसलिए ही आजहादी के इस अमरित काल में हमने अपनी विरासत पर गर्व और गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ती जैसे पंच प्राणों के महत्व को दोराया है पिछली सद्यों में हमने वो समय भी देखा है जब प्रकृती के दोहन को शक्ती प्रदर्शन और आधुनिक्ता का प्रतीक मान लिया गया था 1947 में जब देश में केवल आखरे तीन चीते बचे थे तो उनका भी साल के जंगलों में निश्ठूरता वा गैज दिमेदारी से शिकार कर लिया गया ये दुर्भाग्य रहा कि हमने 1952 में चीतों को देश से बिलुप्ततों गोशित कर दिया लेकिन उनके पुनर्वास के लिए दसकों तक कोई सार्थक प्रयास नहीं हुआ आज आज़ादी के अमरित काल में अब देश नई उर्जा के साथ चीतों के पुनर्वास के लिए जुड़ गया है अमरित में तो वो सामर्थ होता है जो मुर्थ को भी पुनर्वित कर देता है मुझे खुशी है कि आज़ादी के अमरित काल में करतव्य और विश्वास का ये अमरित हमारी विरासत को हमारी धरोहरों को और अब चीतों को भी भारत की धर्ती पर पुनर्वित कर रहा है इसके पीछे हमारी वर्षों की मेहनत है एक ऐसा कारिय राजने इतरीक द्रिश्टी से जिसे कोई महत्व नहीं देता उसके पीछे भी हमने भरपूर उर्जा लगाई इसके पीछे एक विस्तरूत चीता एक्शन प्लान तयार किया गया हमारे वैज्ञानिकों ने लंबी रिसर्च की साउथ आफ्रिकान और नामी बियाई एक्सपर्ट के साथ मिलकर काम किया हमारी टिम्स वहाँ गई वहाँ के एक्सपर्ट भी भारत आए पूरे देश में चीतों के लिए सबसे उपयुक छेत्र के लिए वैज्ञानिक सर्वे किये गए और तब कुनो नेशनल पार्क को इप्सुर्ट सुरुवात के लिए चुना गया और आज हमारी वो महनत परणाव के रूप में हमारे सामने है